नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Nifty 50 और बैंक Nifty का क्या क्या हाल रहा, कैसा यहाँ पे ट्रेडिंग चला एक्सपायरी के दिन और कुछ नुकसान हुआ या प्रॉफिट हुआ उसके बारे में हम बात करेंगे। ग्रुप में हम आपके लिए एक स्क्रीनशॉट भी भेजे हैं। ये रोज हम नहीं कमाते हैं, आ, हम कोई दूसरे चैनल से एग्जैक्ट रेट नहीं कहते हैं कि आ, रोज हम कहते हैं कि सीखो, कुछ करो, सीखने के बाद कुछ कमाने का सोचो, तो बिना सीखे किसी और के बात में आके पैसा मत गवाओ। सो आप ऐसा ट्रेडिंग एक दिन कर दिया महीने में या दो दिन कर दिया तो भी बहुत बढ़िया है। एक्सपायरी दिन में मौका मिलता है, मौके पे चौका मारना है, हर बॉल चौका नहीं मार सकता है कितना भी बढ़िया बैट्समैन हो। तो किसी दिन प्रॉफिट होता है, किसी दिन लॉस होता है। लॉस ना होने का कारण क्या है? स्टडी मजबूत होना चाहिए। अगर स्टडी मजबूत है, हमारा स्ट्रेटजीज वर्क कर रहा है, स्ट्रेटजीज को मान के हम चल रहे हैं तो प्रॉफिट जरूर मिलेगा मार्केट से, नहीं तो आप मार्केट को पैसा दे के मार्केट से बाहर होंगे। सो ये कहते हुए हम सीधा चलते हैं Nifty 50 के पास। Nifty 50 में आज क्या हुआ कि कल का फॉल जो था वो स्टीप फॉल था, उसको ब्रेक करके थोड़ा ऊपर जाने का एक सपना दिखाया, लेकिन कंसोलिडेशन फेस में था, वहां पे जाके नीचे दबा दिया गया, फिर से थोड़ा सा अप करके 15,680 तक मार्केट को रुकाया गया। 15,700 के नीचे मार्केट अभी रुका है। सो, हम बार बार बोल रहे थे 15,650, 660 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, वहीं पे मार्केट को रुक के ऊपर जाने का, एक घुमाने का कोशिश किया है। ठीक है, कल क्या हो सकता है, अगर थोड़ा सा गैप अप हो गया तो भी 15,733 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनेगा, इसको तोड़ेगा तो 15,780 तक मार्केट जा सकता है, इसको भी तोड़ दिया तो 15,810 मार्केट का मैक्सिमम मूवमेंट हो सकता है। इसका इससे भी ज्यादा तेजी आना है तो एक बढ़िया शानदार एक न्यूज रहना चाहिए कि एकदम हलचल मचा जाए और एकदम Nifty को ऊपर उठा दे, Nifty या कोई इंडेक्स को ऊपर उठा दे, ऐसा न्यूज आना चाहिए। सो, अगर ये नहीं हुआ और ग्लोबल संकेत वीक रहा, खराब रहा, सो यहाँ पे पहला रेजिस्टेंस हमको, हम सॉरी सपोर्ट हमको मिलेगा 15,670 में। ये भी ब्रेक कर दिया कि आज का लो, सो सीधा आ सकता है 15,600, 605 ये लेवल में। अगर ये भी तोड़ दिया तो हल्का सा रेजिस्टेंस आपको 15,590, 570 में जोनल सपोर्ट आपको मिलेगा, नहीं तो सीधा 15,500। अगर ये भी टूट गया तो 15,000, I am sorry 15,550, वो ये भी टूट गया तो और भी शानदार फॉल आ जाएगा 15,500। सो मार्केट को एक जोन में रखने का कोशिश कर रहा है कि 15,900 और 15,500 का जोन में या 15,400 का जोन में लाना चाहता है ऑपरेटर। इसके बारे में हम समझदारी से काम लेना है, कभी भी शॉर्ट रिकवरी हो सकता है, सो वहाँ पे हम ध्यान देके मार्केट में हमारा पैसा लगाना है। अगर हम ऑप्शन चेन का डेटा देखने चलते हैं कि ऑप्शन चेन में क्या यहाँ पे बनाया। हम हमेशा कहते हैं कि एक्सपायरी डे का जो रहता है उसका नेक्स्ट एक्सपायरी में कुछ उतना ज़्यादा ऑप्शन डेटा हमें ठीक से डायरेक्शन नहीं देता है कि आज एक्सपायरी है तो अगला एक्सपायरी का आज ही हमें उतना ज़्यादा एक इंसाइट नहीं मिलता है, एक व्यू नहीं मिलता है। जो भी मिलता है वो एक डायरेक्शन को हमको थोड़ा सा हिंट देता है। ओके, यहाँ पे देखिए 15,700 में 17,000 कॉल राइटिंग हुआ है, यहाँ पे पुट, पुट साइड में पुट राइटिंग हुआ है, कॉल साइड में 27,000 राइटिंग हुआ है और ऊपर भी ज्यादा यहाँ पे रेजिस्टेंस है, नीचे सपोर्ट नहीं है ज्यादा। ओके, यहाँ पे सपोर्ट 15,500 में मजबूत सपोर्ट पाएगा, इंटरमीडिएट सपोर्ट 15,600 बनेगा। ये ऊपर जाएगा, ये नीचे जाएगा, हमको ग्लोबल संकेत को भी देखना है और सुबह पांच मिनट में क्या यहाँ पे ऑप्शन चेन डेटा हमको मिलेगा उसको मान के चलना है, क्योंकि आज एक्सपायरी हुआ है, ये ऑप्शन चेन डेटा उतना ज्यादा हमको ज्यादा एक डायरेक्शन क्लियर कट नहीं बताता है। ओके, इसको ज्यादा बिलीव ना करते हुए हम चलते हैं बैंक Nifty को। दोस्तों हम बोल रहे थे कि हमारा ये वर्कशॉप है, हमारा वर्कशॉप कल से चालू होगा। कल शाम सात बजे से हम वर्कशॉप चालू करेंगे। किसी को हम फोर्स नहीं करेंगे वर्कशॉप में शामिल होने का। आ, मैंने कुछ सीखा है और सिखाने का भी मन किया है, सो सीख के काम करने को रिक्वेस्ट करता हूँ या फोर्स नहीं करता हूँ किसी को। अगर चाहिए तो whatsapp group में हम आ, लिंक है whatsapp group का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, whatsapp group आप ज्वाइन करके एडमिन को मैसेज करके वर्कशॉप के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये आखिरी वर्कशॉप नहीं रहेगा, वर्कशॉप तो चालू ही रहेगा। ऑप्शन ट्रेडिंग का एक्सक्लूसिव वर्कशॉप है, इसका लाभ आप उठा सकता है। बहुत ही बहुत ही कम नॉमिनल फीस है, तीन दिन का वर्कशॉप रहेगा, सोच लीजिए और उसके बाद अपना डिसीजन बनाइए। चलिए बैंक Nifty में क्या हुआ है देखते हैं। बैंक Nifty में देखिए एक डाउनफॉल यहाँ पे भी Nifty के जैसा बरकरार था, लेकिन यहाँ पे भी ऊपर उठाने का कोशिश किया, फिर से नीचे लाया गया। जो क्रिटिकल सपोर्ट जोन 34,660, ये बार बार हमें बहुत सा वीडियो में आपको बताते हुए चले थे। Fifteen thousand sorry thirty four thousand six sixty, thirty four thousand seven fifty भी एक बढ़िया सपोर्ट था, उसको तोड़ के नीचे रुकाया है मार्केट को। सो थोड़ा ध्यान दीजिए, बैंक Nifty का ज्यादा ही वीक दिख रहा है। ओके, thirty four thousand six eighty, six ninety ये लेवल में बैंक Nifty को अभी रखाया है। सो सेवन हंड्रेड का भी नीचे है, सेवन हंड्रेड फिफ्टी का भी नीचे है थर्टी फोर थाउजेंड के। सो सोच के काम लीजिए, अगर किसी भी कारण गैप अप हो गया तो इमीडिएट रेजिस्टेंस आपको thirty four thousand eight forty, thirty four thousand nine hundred and ten यहाँ पे रहेगा। यहाँ पे तोड़ के ऊपर जाएगा तो भी थर्टी फाइव थाउजेंड में एक साइकोलॉजिकल बहुत ही बढ़िया रेजिस्टेंस मिलेगा, वहां से मार्केट हल्का सा घूम सकता है, यहाँ पे स्टे करके ऊपर भी जा सकता है, नहीं तो यहाँ से ही नीचे ऐसा ही मार्केट डाउन ट्रेंड दिखा सकता है। अगर किसी के कारण।
किसी न्यूज़ के कारण अगर ग्लोबल मार्केट के कारण नेगेटिव ओपन हो गया तो रेजिस्टेंस कैसा है वैसा ही सपोर्ट है, लेकिन सपोर्ट को मान नहीं रहा है bank Nifty, सपोर्ट को तोड़ के नीचे नीचे आ रहा है। 34,500 एक साइकोलॉजिकल स्ट्रांग सपोर्ट रहेगा, उसको भी तोड़ दिया तो 34,430 40 में, उसको भी तोड़ दिया तो 34,380 तक bank Nifty जा सकता है। इससे भी खराब हो गया मौसम तो सीधा 34,000 तक नॉन स्टॉप रैली रख लेगा। 34,120 130 में भी एक स्ट्रांग सपोर्ट है, अगर उसको तोड़ दिया तो 34,000 पे आसपास आके रुकेगा। 34,000 एक साइकोलॉजिकल बढ़िया एक सपोर्ट आपको दे सकता है। Bank Nifty का ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं, वहाँ पे हम फिर से बोलते हैं कि ऑप्शन चेन उतना ज्यादा आपको डायरेक्शन नहीं देगा, सो सोच समझ के ऑप्शन चेन डेटा कल मार्केट खुलते हुए समय पांच मिनट के बाद देख के डिसीजन लीजिए। देख लेते हैं यहाँ पे क्या अभी अभी डेटा डेवलप हुआ है। 34,700 अभी अभी स्पॉट मान के चलते हैं तो स्पॉट में पुट रेटिंग 5,100 है, कॉल रेटिंग 7,800 आसपास है। नीचे देखिए यहाँ पे 28,000, 34,500 एक मजबूत सपोर्ट है। देखिए 34,000 में भी उतना बिल्डअप नहीं है। सो मार्केट को अगर नीचे लाया गया गैप डाउन में तो भी 35,000 से घुमा सकता है, नहीं तो 35,000 के नीचे अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो मामला खराब हो जाएगा Bank Nifty के लिए। ठीक है, ये डाउन साइड का हो गया। अप साइड में देखिए आप हर स्टेप में थोड़ा थोड़ा रेजिस्टेंस बढ़ा हुआ है। सो 14,500 कॉन्ट्रैक्ट करीब 34,800, 9,000 कॉन्ट्रैक्ट 34,900 और 23,000 कॉन्ट्रैक्ट 35,000 में रहा है। सो, एक बाउंड्री में है 34,500 और 35,000, ये 500 पॉइंट्स के आसपास घूमने को Bank Nifty कल आपको देखने को मिलेगा। इसको देख के आपका ट्रेड सेटअप आप बनाइए। हर दिन का एक स्टॉक हम बताते हैं। आज का स्टॉक है सिप्ला। क्यों सिप्ला? क्योंकि सिप्ला के ऊपर बहुत सारा न्यूज चल रहा है। मॉडर्ना जो को इंपोर्ट करना चाहता है यूएसए से, और मॉडर्ना को इंडिया में सप्लाई करना चाहता है। सो, उसके ऊपर एक पॉजिटिव न्यूज भी है। और यहाँ पे देखिए आप चार्ट में भी देख सकते हैं, सिप्ला एक जोन में अपने आप होल्ड करके रखा है। सैस्कन को भी आप आ, देख सकते हैं, कल सैस्कन बताया था, खुलते ही सैस्कन रॉकेट बन गया, वहां से नीचे आ गया। ओके, सिप्ला का भी यही हाल हो सकता है, देख के ट्रेड कर दीजिए सिप्ला में। देखिए ये एक कंसोलिडेशन फेस है। ओके, फिर से अगर यहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी फाइव तक जा सकता है। 96 पिछला हाई था, सो वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। अगर उसको भी तोड़ दिया तो रेंज में फंस जाएगा और ऊपर सिप्ला अपना आपको होल्ड करने का कोशिश करेगा। सिप्ला एक अच्छा स्टॉक है कल का ट्रेडिंग के लिए। अगर किसी भी कारण डाउन में ओपन हो गया और यहाँ पे डाउन में ये लेवल, ये कहीं पे लेवल अगर ब्रेक कर दिया सो 972 973 को ब्रेक कर दिया तो वहां से नीचे आ सकता है। यहाँ पे फर्स्ट स्टॉप लेगा वो 965 966 में, उसको भी ब्रेक कर दिया तो 960 तक आ सकता है। 10 पॉइंट्स का गिरावट भी दिख सकता है कल का मार्केट सेशन में। देख के काम लीजिए, सिप्ला में बहुत बढ़िया स्टॉक होगा आपके लिए। ये कहते हुए हमारा वीडियो को यहीं पे समाप्त करता है। हमारा कोशिश आपको अच्छा रहा तो अपना दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और वर्कशॉप के बारे में सोचिए। अगर आना है तो ज़रूर आइए, किसी को हम फोर्स नहीं कर सकता है, लेकिन बहुत ही बेनिफिशियल आपको हो सकता है। क्या हमें फ़ायदा मिला ये वर्कशॉप करने से आपको बाद में पता चलेगा। हमारा भी परफॉर्मेंस आज एक्सपायरी का वर्कशॉप का जो जो स्ट्रेटेजी है वही लगा के हमने कमाया है, उसको स्क्रीनशॉट ग्रुप में भेजा है। whatsapp group का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे ज्वाइन करके एडमिन को आप कांटेक्ट कर सकता है। जय हिंद।